स्वागत है आपका अपने YouTube channel GreenLine Solution पर। और आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे बोर्ड का कोर्स पढ़ेंगे, सिलेबस पढ़ेंगे जैक का ट्वेल्थ का, ठीक है। देखिए इसमें ncert पढ़ेंगे, इसमें पढ़ेंगे ncert, ठीक है, क्योंकि केसी सिन्हा पढ़ने का टाइम अभी नहीं है, इसलिए ncert शुरू करते हैं। देखिए इस चैनल में मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, जितने मेरे व्यूअर्स हैं, उसको मैं बता देना चाहता हूँ कि इसमें कंपटीशन का भी वीडियो चलेगा, ठीक है, लगातार। और इसका वीडियो जो है स्टूडेंट के बहुत ज़्यादा मांग पर हम दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि लॉकडाउन देखिए बहुत दिन हो गया है, लॉकडाउन खुल नहीं रहा है और बहुत सारे छात्रों का डिमांड है कि सर ये शुरू किया जाए क्लास ट्वेल्थ का। तो ये ncert है क्लास ट्वेल्थ का। इसमें आप लोग से कोई भी फी नहीं लिया जा रहा है, ना ही कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस लिया जा रहा है। आपके जो भी फैमिली में जो पढ़ रहे हैं, ट्वेल्थ का जो तैयारी कर रहे हैं, उस तक आप ये संदेश को पहुंचा दीजिएगा कि फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वहाँ पे मैथ का सिलेबस चलाया जा रहा है। जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उसका कोई भी फैमिली मेम्बर अगर ऐसा है ट्वेल्थ का वो तैयारी कर रहे हैं, अभी कहीं घर से बाहर नहीं जा पा रहे हैं, या बहुत सारा ऑनलाइन में जो पढ़ाया जा रहा है वहाँ पेड कोर्स लिया जा रहा है, तो आप उसे बता सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि प्रत्येक दिन जो वीडियो इसमें अपलोड किया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, वो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा और आप उसे देख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन, सबसे पहले मैट्रिक्स पढ़ते हैं। मैट्रिक्स पढ़ते हैं। देखिए इस, इसका बहुत टाइप्स है, इसलिए इसको मैट्रिसेस भी इसका प्लूरल है, ठीक है। अब यहाँ पर डायरेक्ट आते हैं हम लोग एक्सरसाइज में। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन, देखिए इस पे हम बता चुके हैं कि मैट्रिक्स क्या है। मैट्रिक्स एक आयताकार ढांचा है जिसमें हम लोग नंबरों को सजाते हैं रो और कॉलम में, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, नंबरों को सजाते हैं, रो और कॉलम में सजाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर वन टू ये थ्री फोर ले लिए, चाहे नंबर हो चाहे फंक्शन भी हो, ठीक है, मतलब हम लोग नंबर्स या फंक्शंस को सजाते हैं। यहाँ पर देखिए ये साइन एक्स हो सकता है, ये कॉस एक्स हो सकता है, यहाँ पे कॉस एक्स और यहाँ पे माइनस साइन एक्स, ठीक है। तो ये भी मैट्रिक्स है मेरा।
और ये भी मैट्रिक्स है। मतलब किसी भी आयताकार ढांचा में हम लोग नंबर्स या फंक्शंस को सजाते हैं रो और कॉलम में, उसे क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स। देखिए जो हॉरिजेंटल जाता है ये कहलाता है रो, ठीक है, ये क्या कहलाता है? रो कहलाता है। ये जो जाता है हॉरिजेंटल, मतलब देखिए ज़मीन के साथ साथ जो चलता है। और जो ऊपर से नीचे, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कॉलम, इसको बोलते हैं कॉलम, इसको कॉलम, ठीक है। इसी तरह से ये क्या हो गया? फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम, ठीक है, ये फर्स्ट रो, ये सेकंड रो। ये भी क्या कहला जाएगा इधर से? देखिए क्या है ये, वर्टिकली है, बोलेंगे first column, second column, this is first row and this is second row. ये क्या हो गया? फर्स्ट रो हो गया, ये क्या हो गया? सेकेंड रो हो गया, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं है। एक बार फिर से एक एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर ले लेते हैं फोर वन जीरो, ये माइनस टू, ये कोई मैट्रिक्स है मान लिए, इसे हमेशा जनरली कैपिटल लेटर से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये जो कहलाया इधर से, ये जो हॉरिजेंटली जो कहलाया, इसको बोलेंगे फर्स्ट रो। क्या बोलेंगे? फर्स्ट रो बोलेंगे। इसको बोलेंगे फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट कॉलम बोलेंगे, ठीक है। और ये जो देखिए जो यहाँ पर जो वर्टिकली आएगा ऐसे, इसको हम लोग बोलेंगे, ये हो गया फर्स्ट कॉल, ये यहाँ पर ये कॉलम लिख दिए ना, ये सेकेंड रो होगा, मिस्टेक हो गया, ये हो गया फर्स्ट कॉलम, ये हो जाएगा सेकेंड कॉलम हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा सेकेंड कॉलम। देखिए ऐसे करके, तो आप लोग को ध्यान रखना है, ये क्या हो गया मेरा रो हो गया, जो हॉरिजॉन्टल जाएगा सो, और वर्टिकल आएगा वो क्या हो जाएगा, कॉलम हो जाएगा। इसको हम लोग ऑर्डर बोलते हैं रो और कॉलम को, इसे लिख सकते हैं दो रो हो गया, दो कॉलम हो गया, ठीक है। ऑर्डर आपको यहाँ पर लिखाना देखिए सिखा देते हैं। यहाँ पर कोई मैट्रिक्स है वन टू वन जीरो, ठीक है, ये कोई मैट्रिक्स है, यहाँ पर बी है, यहाँ पर four one zero two nine, ये कोई मैट्रिक्स है सी, ये वन जीरो है, ठीक है। तो ऑर्डर क्या होता है मैट्रिक्स का, देखिए कितना रो है इसमें, इधर से एक रो, ये दो रो, ये जो हॉरिजेंटल जाता है इसको क्या बोलते हैं रो, एक रो दो रो, ये दो रो हो गया। और इधर से जो मेरा आएगा ये क्या हो जाएगा, कॉलम हो जाएगा, ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकेंड कॉलम, ठीक है। इसमें देखिए क्या हो जाएगा, फर्स्ट रो ये सेकेंड रो, दो है, दो कॉलम है इधर से इधर से, ठीक है, टू बाई टू हो जाएगा। इसमें देखिए रो कितना है, एक रो, ये दो रो, ये दो हो गया। कॉलम कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो ये एक है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसका ऑर्डर निकालेंगे। आपको उतना कंसेप्ट नहीं दे रहे हैं, ना ही डेफिनेशन दे रहे हैं, बस प्रॉब्लम बनने से मतलब है और बहुत कम समय में अच्छा करने से मतलब है। चलिए अब बिना समय गवाए शुरू करते हैं एक्सरसाइज, ठीक है। Three point one, exercise three point one NCERT. देखिए मैट्रिक्स है, ये फर्स्ट क्वेश्चन लिए हैं, यहाँ पर बोल रहा है क्वेश्चन फर्स्ट है, मैट्रिक्स दिया हुआ है। देखिए सबसे पहले इसका हम लोग समझेंगे कितना रो कितना कॉलम है इसमें। देखिए एक रो फर्स्ट रो, ये सेकेंड रो, ये थर्ड रो, मतलब तीन रो हो गया इसका, ठीक। कॉलम कितना हो जाएगा, एक दो तीन, ये चार, ठीक है। इस तरह से गिनना है आपको, रो गिनना है, ये फर्स्ट, ये सेकेंड, ये थर्ड, और इस तरह से कॉलम फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ये फोर, ठीक है। थ्री बाई फोर इसका क्या हो गया, ऑर्डर हो गया। बोल रहा है order of the matrix, first question पूछ रहा है मैट्रिक्स में ऑर्डर कितना होगा, तो ऑर्डर कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर। इसको इंटू नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, बाय पढ़ेंगे। ये फर्स्ट हो गया। दूसरा में मांगा है द नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है। तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स चाहे नंबर ऑफ एंट्रीज बोले, इसमें जो जितना नंबर है ना उसको बोलते हैं हम लोग एलिमेंट्स बोलते हैं, चाहे नंबर रहे चाहे फंक्शन रहे जो भी कुछ रहे उसको क्या बोलेंगे, एलिमेंट्स बोलेंगे या फिर एंट्रीज बोलेंगे। तो यहाँ पे एलिमेंट्स मांगा है, मतलब कितना टोटल है ये मांग रहा है। तो ऑर्डर को गुना कर देंगे तो आ जाएगा, तो तीन इंटू चार कितना हो जाएगा, ये बारह हो जाएगा, ट्वेल्व, ठीक है। ऐसे भी गिन लीजिए, एक दो तीन चार, चार आठ चार बारह, ठीक है। तीसरा में बोल रहा है write the elements A one three, elements मांग रहा है ए वन थ्री। देखिए ये जो लिखा रहता है फर्स्ट रहता है हमेशा रो, दूसरा रहता है कॉलम, ठीक। तो इसका ट्रिक एक आप लोग याद रखिएगा, रिचार्ज से इसको याद रखिएगा, आर सी रिचार्ज। पहले हम लोग रिचार्ज करते थे आर सी रिचार्ज, तो आर से रो, सी से कॉलम। ये फिक्स है कि फर्स्ट क्या होगा, रो होगा, ये फिक्स है कि सेकंड क्या होगा, कॉलम होगा, ठीक है। This is fixed, that is first is row and second is column. तो यहाँ पर देखिए write the elements A one three, मतलब ए वन थ्री, वन क्या है, पहला रो है, ये थ्री क्या है, कॉलम है, ये रो ये कॉलम। तो रो कौन है, पहला है, तो देखिए पहला ये हो गया, ये हम लोग का क्या हो गया, पहला रो हो गया। बोलता है तीसरा कॉलम, बाद में क्या है तीन, तो रिचार्ज यहाँ लिखेंगे। देखिए ये रो हो गया, ये कॉलम हो गया, कॉलम कितना है तीन, तो देखिए कॉलम ये पहला, दूसरा, ये तीसरा, तो तीसरा कॉलम और पहला रो में कौन आएगा? तीसरा कॉलम पहला रो में कौन आएगा? तीसरा कॉलम पहला रो में कौन आएगा? उन्नीस आएगा, तो ये उन्नीस हो जाएगा आंसर, ठीक है। इसी इसी तरह से ए टू वन, ये टू वन, ठीक है। तो ए टू वन देखिए यहाँ पर टू क्या है मेरा, यहाँ रिचार्ज लिखेंगे तो ये रो ये कॉलम, ये रो ये कॉलम, तो रो मेरा कितना है दूसरा, तो ये पहला रो हो गया, ये दूसरा रो हो गया, देखिए ये दूसरा रो हो गया, ठीक। अब बोल रहा है दूसरा रो कॉलम पहला, और सॉरी ये ये रो दूसरा ए होगा, ठीक है, ये रो होगा दूसरा, ठीक है, ये दूसरा रो हो गया। फिर बोल रहा है कॉलम, कॉलम कौन है फर्स्ट, तो ये दूसरा रो कॉलम है, ये फर्स्ट, ये हो जाएगा। ये पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, चौथा कॉलम। यहाँ बोल रहा है कॉलम कौन, पहला कॉलम, तो पहला कॉलम ये हो जाएगा, ठीक। और रो कौन बोल रहा है दूसरा, तो दूसरा रो ये हो जाएगा, तो ये दूसरा ये पहला, तो कौन आएगा, ये पैंतीस आ जाएगा, तो ये पैंतीस हो गया इसका आंसर, ठीक है। बाकी जो आपका है यहाँ पर ये थ्री थ्री, ये टू फोर, ये दो आपको बना करके कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। आज शुरुआत है इसलिए आज इतना ही, कल से ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करेंगे सॉल्यूशन करने का, ठीक है। वीडियो भी थोड़ा सा लॉन्ग जाएगा कल से। आपको बस यही करना है कि जो भी स्टूडेंट नहीं पढ़ पा रहे हैं, जिसके मन में डर है मैथ के प्रति, उसको बता दीजिए कि क्लास वहाँ पर ऑनलाइन शुरू हो चुका है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैथ में डरने की ज़रूरत नहीं है, तो ठीक है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लोगों तक शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। All the best.